हलो फ्रेंट्स मैं हूं धरमेंदर आप देख रहे हैं online free study youtube channel फ्रेंट्स इस वीडियो में देखने वाले हैं 15 नौंबर का जो second shift हुई है उसका analysis देखिए और फ्रेंट्स बता दूँ मैं आपको जो exam में आ रहा है वो topic wise आ रहा है मतलब जो topic है वो आ रहा है और देखिए ऐसे कि आपने सुबहे देखा था morning में घड़ी के कम सम दो कोशिन आयते कलेंडर की वी दो से तीन कोशिन आयते और जो math है math इतना tough नहीं आ रहा है वस moderate हुआ है तो आप लोग जो सोच रहे होंगे मतलब जो पढ़ने वाला portion होता है वो बड़ा हुआ है मतलब कोशिन को बढ़ा दिया है ना कि लेंगवेश को बढ़ा दिया है उसकी method तो वही है तो फिर से कि इस वीडियो के स्टार्ट करने से पहले बता दो इस वीडियो की PDF आपको प्राप्त हो जाएगी वह कहां मिलेगी इस वीडियो के description में यह गा telegram का गुरुप दिया हुआ है उसे join कीजे वहां पर join करने का डेलिविस पर current affair और बाकी PDF भी मिलती रहती है और पीडियो जो online free study की वीडियो की वीडियो है वो भी वहां पर मिलती रहती है फ्रेंट से की बता दूँ अगर आप online free study की वीडियो देख रहे हैं वहां पर जाएगा प्ले लिस्ट करके वहां पर एक प्ले लिस्ट करके option मिलेगा उस प्ले लिस्ट को देखेगा वहां पर आपको RRB, Group D और जो मैं कोशिन आया था एक रेल अपनी दिसा में 2 km प्रती घंटे और 4 km प्रती घंटे से दौड रहे 2 बैक्ती मतलब उस अपनी दिसा में 2 बैक्ती दोड रहें उसकी क्रम सा 9 सेकेंड और 10 सेकेंड में जो ट्रें उती उन दोनों को पार कर जाती है तो निष्चित चाल ट्रें मिनिट या 2 मिनिट मैं कर पाएंगे लेकिन हम बितन 20 सेकंड में को कर सकते हैं कैसे जब पहला आदमी है या से चाली से चाली से चाली से बड़ी वाली जो चाल से चोटी वाली चाल को गरेंगे तो 22 किलुमीटर प्रिदी घंट जएगा चाल निस्चित चाल रही रेल की अब दूरी की बात करी जाए या फिर लंबाई की बात करी जाए ट्रेन की तो दूरी इसकल टूता चाल इंटू समय तो चाल हमें देखे चाल जो है चाल 22-2 क्यों की है ठीक है 22-2 क्यों की है यहाँ पर देखे 20 किलमीटर प्रती घंटे की चा आएंगे माइनस करेंगे इंटू करेंगे पांच वट अठारा का क्योंकि इसे चेंज करना है मीटर में और 9 से आप समय 9 सेकंड दिया है पहले व्यक्ति से निकालना है तो पहले व्यक्ति को गटाना है अगर दूसरे व्यक्ति से निकालना है तो चार यहां पर यहां पर चार आगे देखते हैं, गोशे नमबर 2, A और B किसी काम को करम सा 20, 25 दिन में सवाप्त कर सकते हैं, दोनों मिलकर एक साथ काम स्टार्ट किया, कार सवाप्ती के दो दिन पहले, मतलब कार सवाप्त नहीं हो सब्सक्राइब, दो दिन पहले, बी जो है काम छोड़ देता है, तो पूर कितनी है, चार, तो कितना आजाएगा, उसका आड़ या नहीं कि आड़ जो काम है, उसने नहीं किया, आड़ काम बचा हुआ था, तो अभी देखिए, टोटल काम सो नहीं है, सो में आड़ जोड़ दी तो 108 अब टोटल काम हो गया, और टोटल एफिसिंसी हमें दिये, चार पांच नौ, नहीं कि 12 दिन में पूरा काम समप्त हो जाएगा, आगे देखते हैं, फ्रेंड्स, एक टंकी है, उसमें 3 बटे सूला भाग 15 बट में भर जा सकता है, तो से इस टंकी को भरनने में कितना समय लगएगा, फ्रेंड्स, सबसे पहली बात ध्यान रखिएगा, टंक लग रहे है, और आपकी वेल्यू क्या है, मतलब वेल्यू क्या है, आच वल्यू में कितना भाग भर रहा है, वल्यूम क्या है, वर्क क्या है, वर्क कितना हो रहा है, 16, 13 बटे 16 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 बटे सिस बचाना है तो इस कितन eer होघ जा तो सिस कितने बचिक तेन वट्ट में से अगर में दो इस तीन वट्टाएंगे तरह 15 वट्स watching यो यह काम बच जाएगा थो यहां पर करेंगे तो यह सुला से होट कड़ जाएगा यहां से करेंगे तो यह 65 मिनिट कर लिजे 65 आप जो भी टाइम दिया हूँ आपको दिया हूँ आपटी है आगे देखते हैं साधारन ब्याज की 15 प्रतिसत बार सिक दर से एक निश्चिस समय में स्वयम के पांच गुनाँ हो जाती है वे धनरासीओ उतने ही समय में कितने प्रतिसत दर से सुयम की नोगुनी जाएगी देखी अगर आप इसे करेंगे concept से तो दो मिट लग जाएंगे ठीक है concept से नहीं करना है बस आपको क्या करना है concept तो सीख लिया ओ तो कोई दिकत नहीं है लिकिन मै आपसे पहला वाला यह नीचे रखिएगा और जो पूचा है कितना गोना नौ गोना था लेकिन हमने उसके बना लिए उसे 8 गोना बना लिए तो इंटू कर दिए 30 परसन वारा अंसर आज जाएगा आगे दिखेंगे फ्रेंट्स तो देखिए टिग्नोमेट्री से भी कोशिस आ रहा है 1057 प्लस कॉट 37 अपॉन 1033 प्लस कॉट 37 तो फ्रेंट्स इसको हल करना था तो फ्रेंट्स बता देखिए कुछ नहीं करना इस पर एक चीज को चेंज कर लिए पहले उपर वाली दूसरों च मेंट 577 लट दिदेगे इसको केसवभी करेंगे यब इसको करेंगे तो आपको दिखाई यज ़ाले ऊगां झाक है यहांसे ठान जाएगए बच्छे का कॉंठा आ ये अपर जाएगा इसको äंसे भी लिख सकते हैं और अहीं लिख सकते हैं थो दौना तरीकी से लिख सकते ह आपके जो मर्जी है और मर्जी नहीं वाली बात नहीं है आपके exam में actual में आया क्या है court आया है या 10 आया है उसके एसाफ से आप करेंगे आगे दिखेंगे friends हमसे question पूछ रहे हैं आज भी अभी भी question आ रहे है calendar based तो देखे calendar based question है 22 February 2 को संबार है तो 15 March 2 को क्या होगा तो friends simple सा question है देखे 22 February में से कितने दिन बचे 6 दिन बचे 15 March तक जाना है जन्वरी February March मतला अगला में नहीं है तो 15 दिन और प्लस करेंगे कितने होगा 21 दिन बटे साथ करेंगे जितना भी सेस्वल आएगा वो मारे देन होगा तो सेस्वल तो 0 आ रहा है और Sunday हो गया 0 मतलब और संबार एक दिन प्लस हो गया नहीं कि संबार आंसर हमारा जाएगा अब देखें बैंट डाईग्रम था डॉट, ख, गैटर बडड बहुती सिंपल डॉट अलग होता है, एक होता है, बडड यहां पर जानवर की बात कर दी जाती जानवर तो जानवर पूरा आ जाते मतलब तीनों इसमें अंतर आ जाते ठीक है यहाँ पर यह नहीं बोला लेकिन तीनों नाम अला गला दीए इसलिए आपका अंजर ही होगा आगर देखेंगे तीतरा कोशन आठ अठाटाटाइस तो देखें फ्रेंड्स क्या है आठ में इन्टू करेंगे तीन का आठ यह 24 होगा प्लस करेंगे चार तो अठाटाइस हो जाएगा अगर 27 में आप इन्टू करते हैं तीन का तीन नाम 27 ठीक है साथी कितना 21 और एक आजाएगा दो उपर 6 और एक साथ ठीक है और प्लस करेंगे चार, यहाँ पर भी प्लस पांच लिखा चार कर दीजेगा तो कितना आजाएगा 75 वारा अंसर आजाएगा कितना आजाएगा 75 यहाँ पर चार कर दीजेगा पांच के जगा, आगे देखते हैं दो बज़े का mirror image क्या होगी और अगर आपका mirror image का यहाँ तो 12 में से आप गठा देते हैं 12 में से गठा देते हैं, उसके condition मैंने बताई है जो previous वीडियो कराई हैं उन्हें बिल्कुल अच्छे से बताई है तो 12 में से दोप गठाएगे तो कितना पचेगा 10 हमारा अंसर आजाएगा आगे देखेंगे 7, 10, 14, 19, बहुत ही simple सी है यह तो आप बिल्कुल करें लेंगे 3, 4, 5 है इस पिरकार की बढ़ रहा है, नमबर तो 25 हमारा अंसर आजाएगा ठीक है, आप देखेंगा देखें, hydrogen और helium किस आवर्थ और periods में आते हैं पिरिट्स के लिए, तो फ्रेंड देखेंगे इस पिरकार की एक आवर्ट सार्णी होती है आज दोनी का आवर्ट सार्णी होती है, इधर F विलोक होता है D, F सिर्फ करके ब्लोक होते हैं और periods 1 होता है जिसमें ऐसे करे periods होते हैं, यह groups होते हैं इस पिरकार के क्या होते हैं, पिरिट्स में आराम से समझा देता हूं यह इस पिरकार अगर जाएंगे तो यह होते है, periods अगर इसको ऐसी line कर दिये जाए तो यह होते हैं groups, यह groups होते हैं 18 और periods होते हैं 7 तो पहले आवर्त में आपको मिल जाएंगा, हेलियम और हाइडरोजन हाइडरोजन लेफ फर्स्ट एलिमंट है हावर्ट सानली का आगे देखते हैं कम्री के तापमावन पर कौन सा तत्व बेगल जाता तो γेंलियम और सीजियम जो होता है वो तोनर तर world उता बिगल जाते हैं सोडियम के कितने balance इलेक्टरू होते हैं तो सोडियम के सभी को बता है एक balancing electron होता है NSTL में आपने देखा होगा जो आयन देने के बाद electron देने को नेक्स देखते हैं चौता question तोरन की काई मीटापरती सेकेंड स्क्वेर है यांत्रीक उर्जा में से अगर मेकैनिकल उर्जा और काइनिकल उर्जा अठा दी जाए तो क्या बचेगा तो यांत्रीकी उर्जा होती क्या है यांत्रीक उर्जा से पहले आपको समझनी पड़ेगी इस्तिती उर्जा, इस्तिती उर्जा के बाद फिर समझनी पड़ेगी मेकेनिकल उर्जा, तो पहली बात तो अब उर्जा समझते हैं, उर्जा तो अब सब लोग जानते होंगे अगर किसी भी बस्तू में गती प्रदान कर दी जाए, कोई फोर्स लगा दिये जाए, तो उसमें काइनेटिक एनर्जी आ जाती है, और काइनेटिक एनर्जी अगर किसी भी चीच को चला रही है, किसी भी चीच को ट्राइब कर रही तो वो होती, मेकेनिकल एनर्जी अगर मैं मेकेनिकल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी को निकाल दू तो खुद की स्वेम की जो है उसमें क्या रहे जाएगी उर्जा रहे तो उस उर्जा को हम कहते हैं इस तथी उर्जा उसको यूट बड़े यूसे नोट करते हैं ओके आगे देखेंगे कोशन है तीन तलाक लागू करने वाला राज कौन है सबसे पहला यूपी है आई पिल टैन जो है कौन ने जीता तो बुमबई इंडियन्स ने जीता था बित्ति सचिप कौन है तो हश्मुक अधिर जी है सबै भी एक सीम पूछे थे आभी एक सीम पूछे है जैराम ठाकुर जी है नेक्स देखते हैं ऑस्टेलिया ओपन दुयराठारा वूमेन का जो है वो कसने जीता कैरोलीना ने जीता नीती आयो के चेर्मेंट सभी को पता है ये तो दसो बार कोशन आगए इसको तो बताने ज तो टौपिक है तो उन टौपिक को करना जोरी है तो इंडियन आइडियल दुयराठारे किसनीता सौमेय चुकरवतिने एक टाटा लिटरची प्राइस सबस्तु दॉयराठारे ने ता ग्रीश करणारना है और कतकली किस स्टेट का दांस है कतकली है केरल का दांस तुक है पढ़ने में दिक्कत हो रही थी किया रहे थे कि ज्यादा लिखा हुआ है ज्यादा लिख लिख के आ रहा है तो फ्रेंड्स देखिए थुड़ा टाइम लगता है लिखने के लिए अब ही ही है हमारे पास बशे टाइम परियाब्त है कोई दिक्कत नहीं है लेकिन फिर वह इसमें मात 70 अटेंट होगा और अगर आप बहुत अच्छा कर रहे हैं तो 73 या 74 ही कर सकते हैं तो 74 मैं कहूंगा सबसे अच्छा गुट अटेंट है जो वह बहुत अच्छा एक्स्टो में से भी अगर आपके पांच कोशन गलत होते हैं तो इसको मान लेजिए आपके 57 नंबर ही रह गया है कितने रहे हैं 57 नंबर रह गया है और जर्णल में है तो 57 मत लेके आईएगा ठीक है आपको यहाँ पर 61 करना है कितना करना जर्णल में अगर CST OBC है तो इसके लिए कोई दिकत नहीं है उनको थोड़ा सा रिलाइवल मिल जाएगा वो अगर 60 कोशन करते हैं और अगर दो यह तीन कोशन गलत होते हैं यहां फिर मैग्जिम पांच कोशन गलत होते हैं आपका त्रेपन बनेगा त्रेपन या 52 स्कोर बनेगा क्योंकि माइनस माकिं भी होगी 52 स्कोर 52 स्कोर काफी है आपको SC या OBC के लिए जो आप कौलिफाय कर सकते हैं चन्री गड़ की नहीं बोल सकता हूं लेकिन बागी जो जगाय पहर वहाँ पर आप कौलिफाय कर सकते हैं तो फ्रेंट्स अगर कमेंट करके वो देगा कैसे लगी वीडियो अगर पसंद आई दे वीड इसको इजिली देख सकते हैं तो फ्रेंट्स लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना बूलिएगा थैंक यू फ्रेंट्स वाचिंग इस वीडियो और वेस्ट आफ लग आपके एक्जाम के लिए